दस सकुन और अब सकुन जो कववा बताता है और दुनिया उस पे यकीन भी करती है लोग मानेता है कि कववे में अदभुत सक्ति होती है यह आने वाले समय को पहले से ही जान लेते हैं इसलिए पढ़ी पीड़ी दढ़ी कववे के सुब और अब असुल सकुन पर चर्चा होती ही रहती है। सकुन सास्त्र में भी कववे से जुड़ी कुछ बातों का उन लेग किया। आई आज की इस वीडियो में समझनी कोईश करते हैं कि दस सकुन और अब सकुन कौन से हैं जो कववा को बताते हैं। ऐसी माननेता है कि कववा का जुन्ड आकर अगर घर की छट पर सोर करें और आपस में लड़ने लगे तो यह एक संकेत होता है। और यह संकेत होता है कि घर के मालिक पर कोई संकट आने वाला है। दोपहर में या दोपहर से पहले यदि पेड़ पर बैठे कववे का स्वर पूरब या फिर उत्तर किसा से सुनाई दे दें। तो यहां एक संकेत है और यह संकेत बटाता है कि दिल लावप्रद रहेगा और साथ ही साथ लावप्रद के साथ साथ स्त्री सुख का भी यह संकेत माना जाता है। अगर घर की छट पर आकर कववा अगर धक्षिन की ओर मूँ करके बोले तो यह एक असुभ संकेत माना जाता है और इसमें कहा जाता है कि घर में किसी भी की भी मिप्तियों तल्ले तुले जो है कस्ट का सामना करना पर सकता है इसलिए हमें सालधान रहने शुरी कहीं जा रहे ह हो अगर और रास्ते में कहवा किसी बर्तन में पानी पिते हुए दिखाई दे जाए तो यह एक संकेत होता है कि धन लाब आपको होने वाला है जिस काम से जा रहा है आप जिस काम से नी जा रहा है उसमें आपको सफलता मिलने वाली है कहवा अगर मूह में रोटी या फिर मा आप में अगर कव्वा अगर मुह में रोटी या मांसिक पीड़ा का भी सामना आपको करना पड़ सकता है कव्वा का किसी भी व्यक्ति के सिर के उपर आकर बैठना एक अच्छा सगुन माने रहे हैं और इससे रोब एवम ध्वन की हानी होती है सब ऐसा ही एक और है सुबह के समय अगर कवा उठता हुआ आकर पाउं से अगर सपरस कर जाए तो यह एक बड़ा ही सुब सबून होता है इससे जीवन में उन्नती मिलती है साथ ही साथ आपको धनका भी लाव होता है सुबह अगर सो कर उठे हैं और देखें कि घर पर आकर कवा काउं काउं के रट लगा रहा है तो यह अभी एक संकित होता है और आपके घर पर कोई मेमान आने वाला होता है यह जो है बहुत सारे संकित होता है लेकिन फिरहाल मैंने आज की सुड़िया वैं सिर्फ दस संकित के आथा कि कौवा को रोटी खिलाने के सामने किसी भी पशुल पशुल को, अगर आप रोटी खिलाते हो या फिर कुछी भी खिलाते हो तो यह बहुत ही अच्छा अच्छी बात होती है क्योंकि मनुष्य ही एक ऐसा प्राणी है जो इसमें समझ है सूध भूज सब कुछ है इस तरह से अगर आप चाहो तो हर एक पशुपक्षी की भी सेवा कर सकते है और सेवा करने से कोई भी नुकसान नहीं होता है सेवा करना बहुत ही ज़़ा ज़रूरी होता है क्योंकि अगर एक ही जआ ठाझ आजए नहीं होता है एक् LETड करने सेवा कम लागा जादी होता है